नमस्कार छात्रों, मैं aartee yadav. आज हम विषय hindi में व्याकरण का अध्ययन करेंगे। इस प्रकार आज हम hindi व्याकरण में vachan देखेंगे। ध्यान देना बच्चों, व्याकरण में संख्याओं को ही समझो vachan कहते हैं। जैसे एक वे जो किसी प्राणी, वस्तु आदि के संख्या में एक होने का बोध कराते हैं, जैसे अध्यापक, जंगल, भेड़िया, बकरी आदि। उसी तरह दूसरी तरफ दूसरे वे शब्द जिनसे किसी प्राणी, वस्तु आदि की संख्या में एक से अधिक होने का बोध होता है, जैसे कहानियाँ, बकरियाँ, गांव वाले, लाठियाँ, इस तरह के शब्दों को जहाँ हम देखते हैं वही vachan है। तो व्याकरण की नज़र में हम उसे vachan कहते हैं। इस प्रकार इसकी परिभाषा कुछ इस प्रकार है, अर्थात vachan की परिभाषा शब्द के जिस रूप से उसके एक या अनेक होने का बोध होता है उसे vachan कहते हैं। अर्थात बच्चों, वह शब्द जिससे हमें यह पता चलता है, हमें यह ज्ञान होता है कि वस्तु या प्राणी एक है या अनेक, उसे ही हम vachan कहते हैं। अर्थात संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से किसी वस्तु, प्राणी के एक या एक से अधिक होने का बोध है, उसे व्याकरण में vachan कहा जाता है। क्या कहा जाता है बच्चों? vachan कहा जाता है। इस तरह छात्रों, हम कुछ उदाहरण देखेंगे। मैंने यहाँ पर आपको कुछ चित्र दिए हैं और चित्रों के द्वारा आपको समझाने की कोशिश की है कि किस तरह vachan को हम पहचान सकते हैं या जान सकते हैं। जैसे मैंने आपको पहला चित्र दिया लड़का, और उसके ही बगल में मैंने दूसरा चित्र दिया लड़के। वहाँ पर देखो कई लड़के हैं। इस तरह लड़का यानी एक, एक व्यक्ति, लड़के यानी एक से अधिक, वहाँ पर अधिक संख्या है। तो यह क्या है बच्चों? vachan है। उसी तरह अब हम दूसरा उदाहरण देखेंगे। पहले चित्र में मैंने आपको बिटिया दिया, यानी एक ही बेटी है, और उसके ही बगल में मैंने दिया बेटियां, यानी एक से अधिक संख्या है वहाँ पर बेटियों की। तो इस तरह हमें संख्याओं का ज्ञान हो रहा है, यानी एक बेटी है तो बिटिया, और एक से अधिक हुई तो बेटियां।
इसी तरह छात्रों, हम एक और उदाहरण देखेंगे। मैंने यहाँ पे एक चित्र आपको दिया, जहाँ पर पहला चित्र है पुस्तक और उसके बगल में ही है पुस्तकें, यानी एक पुस्तक से अधिक कई पुस्तकें वहाँ पर हैं। तो इस तरह मैंने कौन से शब्द का प्रयोग किया? पुस्तकें, इस शब्द का प्रयोग किया। तो यह हुई, यह क्या हुआ बच्चों? व्याकरण में हम इसे क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। छात्रों, अब हम देखेंगे वचन के भेद। तो बच्चों, hindi में वचन के दो भेद होते हैं, अर्थात वचन के दो प्रकार। पहला एक वचन और दूसरा बहुवचन। ध्यान देना बच्चों, वचन के कितने प्रकार? दो, एक वचन और दूसरा बहुवचन, यानी कि यह दो प्रकार हुए, दो भेद। छात्रों ध्यान देना, कहने का अर्थ हुआ वचन के कितने प्रकार? दो, एक वचन और बहुवचन। तो अब हम देखेंगे एक वचन की परिभाषा। इसकी परिभाषा कुछ इस तरह है। शब्द के जिस रूप से एक ही प्राणी या पदार्थ का बोध होता है उसे एक वचन कहते हैं। अर्थात जहाँ पर संख्या एक हो उसे क्या कहते हैं? एक वचन कहते हैं। तो अब हम कुछ उदाहरण देखेंगे। जैसे मैंने यहाँ पर आपको कुछ चित्र दिए हुए हैं। जैसे पहला चित्र एक बच्चे का है, यानी एक लड़का। दूसरा चित्र एक किताब है, तीसरा एक तितली है और चौथा एक चिड़िया है। तो सब एक एक संख्या में एक ही है। तो कहने का अर्थ हुआ कि शब्द के जिस रूप से किसी वस्तु, व्यक्ति आदि के एक होने का बोध होता है उसे एक वचन कहा जाता है। अर्थात बच्चों, जहाँ पर संख्या एक ही हो, एक ही वस्तु हो, एक ही व्यक्ति हो, कोई भी चीज़ एक ही हो, यानी जिस शब्द से हमको पता चलता है कि सामने वाली जो संख्या है वो एक ही है, गिनती में एक है, तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? एक वचन कहते हैं। निश्चित रूप से कह सकते हैं बच्चों कि दिए गए शब्द लड़का, किताब, तितली और चिड़िया एक ही प्राणी या एक ही पदार्थ का बोध करा रहे हैं, अर्थात एक ही वस्तु है, इसलिए ये शब्द एक वचन कहलाते हैं। तो कहने का अर्थ क्या हुआ बच्चों कि जहाँ पर संख्या एक हो उसे क्या कहते हैं? एक वचन कहते हैं।
अब हम आगे चलते हैं। vachan का दूसरा प्रकार। दूसरा प्रकार क्या है बच्चों? बहुवचन। जी हाँ, क्या है? बहुवचन। तो अब हम बहुवचन की सबसे पहले परिभाषा देखेंगे। इसकी परिभाषा कुछ इस प्रकार है। शब्द के जिस रूप से एक से अधिक प्राणियों या पदार्थ का बोध होता है उसे बहुवचन कहते हैं। अर्थात बच्चों, जिस शब्द से हमें यह पता चलता है, हमें यह ज्ञान होता है कि सामने वाली वस्तु, प्राणी या पदार्थ की संख्या एक से अधिक है, उसे हम क्या कहते हैं? बहुवचन कहते हैं। कहने का सीधा सीधा अर्थ है कि शब्द के जिस रूप से किसी व्यक्ति, वस्तु आदि की संख्या में एक से अधिक होने का बोध हो, पता चले, उसे बहुवचन कहा जाता है। तो छात्रों, अब हम कुछ उदाहरण देखेंगे। मैंने यहाँ पर आपको कुछ चित्र दिए हैं, जैसे पहला चित्र लड़के का, दूसरा किताबें, तीसरा लड़कियाँ, चौथा चिड़ियाँ। तो इस तरह यहाँ पर मैंने जो भी चित्र आपको दिया है उनमें देखो संख्याएं ज़्यादा है। जैसे पहला लड़का, वहाँ पर एक लड़के से अधिक बच्चे हैं जो खेल रहे हैं, तो वहाँ पर क्या आएगा बच्चों? लड़की। यहाँ पर दूसरे चित्र में भी मैंने जो आपको किताबें दी हैं वहाँ पे एक किताब नहीं है, एक से अधिक है, बहुत सारी किताबें रखी हुई हैं। तो एक संख्या से अधिक होने के कारण मैंने वहाँ पर क्या शब्द लिया? किताबें, बहुवचन का शब्द लिया किताबें। उसी तरह मैंने लड़कियाँ शब्द दिया, यानी वहाँ पर एक लड़की नहीं है, एक से अधिक है, यानी संख्या में अधिक है, तो क्या हुआ बच्चों? लड़कियाँ। उसी तरह अंतिम जो चित्र मैंने आपको दिया चिड़िया, वहाँ पर एक चिड़िया नहीं है, यहाँ पर भी चिड़ियों की जो संख्या है वह एक से अधिक है, इसलिए मैंने यहाँ पे कौन सा शब्द का प्रयोग किया? चिड़िया, इस शब्द का प्रयोग किया। इससे हमें क्या ज्ञान होता है बच्चों? इससे हमें यह ज्ञान होता है, इससे हमें यह पता चलता है कि यहाँ पे एक से अधिक संख्या जो है उसी को हम क्या कहते हैं? बहुवचन कहते हैं। कहने का यह अर्थ हुआ बच्चों कि जो दिए हुए शब्द हैं, अर्थात जैसे लड़के, किताबें, लड़कियां और चिड़िया, एक से अधिक होने का बोध कराते हैं, इसलिए ये शब्द बहुवचन कहलाते हैं। अर्थात बच्चों, अनेक व्यक्तियों का, वस्तुओं का या स्थानों का बोध कराने वाले, ज्ञान देने वाले, पता चलता है जिन शब्दों से, उन्हीं शब्दों को हम क्या कहते हैं? बहुवचन कहते हैं। चलो बच्चों, अब हम कुछ अभ्यास करेंगे स्वाध्याय के द्वारा।
चलो छात्रों, अब हम प्रश्न क्रमांक एक पर चलते हैं। निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन रूप लिखिए। यहाँ पर मैंने आपको एक वचन के शब्द दिए हुए हैं। अब आपको इसको क्या करना है, बहुवचन रूप में परिवर्तित करना है, यानी शब्दों के बहुवचन आपको लिखने हैं। जैसे मैंने सबसे पहले आपको दिया निशाना। मैंने पहला शब्द आपको क्या दिया? निशाना। तो उसका बहुवचन रूप क्या होगा? निशाने। दूसरा दिया दरवाजा, तो बहुवचन रूप दरवाजे। तीसरा तितली, बहुवचन रूप क्या होगा छात्रों? तितलियां। उसी तरह अब हम आगे चलते हैं। बस, बसें। अगला शब्द क्या है? महिला, महिलाएं। रुपया, रुपए। औषधियाँ यानी औषधि, औषधि का औषधियाँ। खुशी, खुशियाँ। इमारत, इमारतें। उसी तरह हमारा अंतिम शब्द है टुकड़ा, तो टुकड़ा का क्या होगा छात्रों? टुकड़े। तो इस तरह हमको बहुवचन रूप में परिवर्तित करके लिखना है। चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। प्रश्न क्रमांक दो, निम्नलिखित शब्दों के एक वचन रूप लिखिए। यहाँ पर क्या दें करना है हमें? प्रश्न क्रमांक एक का सीधा उल्टा। प्रश्न क्रमांक एक में हमने क्या दिया? एक वचन को बहुवचन बनाया। तो प्रश्न क्रमांक दो में हमें क्या करना है? बहुवचन को एक वचन रूप में परिवर्तित करना है। तो हमें यहाँ पर जो शब्द दिए हैं उसके एक वचन रूप लिखने हैं। जैसे मैंने आपको सबसे पहला शब्द दिया पौधे। पौधे क्या है? बहुवचन रूप है, तो उसका एक वचन रूप क्या होगा? पौधा। उसी तरह किरणें, किरणें का किरण। उस अगला मूर्तियाँ, मूर्तियाँ का क्या होगा बच्चों? मूर्तियाँ का मूर्ति। आगे दाने, क्या होगा? दाना। चौपाले, चौपाल। कहानियाँ, कहानी। गुब्बारे, गुब्बारा। चट्टाने, चट्टान। गड्ढे, गड्ढा। कुत्ते, कुत्ता। तो इस तरह बहुवचन रूप को हमें एक वचन रूप में परिवर्तित करना है।
चलो बच्चों, अब हम प्रश्न क्रमांक तीन पर चलते हैं। हमारा प्रश्न क्रमांक तीन कुछ इस प्रकार है। रेखांकित शब्दों का वचन बदलकर और आवश्यक परिवर्तन कर पूरा वाक्य फिर से लिखिए। तो क्या करना है बच्चों, जो शब्द मैंने आपको रेखांकित करके दिया है यानी अलग रंगों में, उन्हें आपको बदलना है, यानी एक वचन से बहुवचन करना है और बहुवचन से एक वचन। और साथ ही साथ वाक्य में व्याकरण की दृष्टि से जो परिवर्तन होगा उसे परिवर्तित कर हमें वाक्य फिर से लिखने हैं। जैसे सबसे पहला हमारा वाक्य है, यह सातवीं की कक्षा है। क्या है बच्चों? यह सातवीं की कक्षा है। तो यह हमें बदलना है, तो वहाँ पर क्या आएगा? ये सातवीं की कक्षाएं हैं। क्या है बच्चों? सातवीं की कक्षाएं हैं। उसी तरह अब हम दूसरे वाक्य पर चलते हैं। ये रास्ते गांव तक जाते हैं। अब ये रास्ते, अब ये रास्ते को हम क्या करेंगे? यह रास्ता गांव तक जाता है। इस तरह हमें परिवर्तित करना है। उसी तरह अब हम अपने प्रश्न क्रमांक तीन पर चलते हैं। हमारा प्रश्न क्रमांक तीन है, मेरे दादाजी उस पर गाने भी सुनाते हैं। तो इसका उत्तर हम किस प्रकार लिखेंगे? उसका उत्तर कुछ इस तरह होगा, मेरे दादाजी उस पर गाना भी सुनाते हैं। गाने क्या है बच्चों? बहुवचन। तो उसका एक वचन क्या होगा? गाना। तो इस तरह हमारा वाक्य क्या बनेगा? मेरे दादाजी उस पर गाना भी सुनाते हैं। इस तरह हम लिखेंगे। उसी तरह हमारा प्रश्न क्रमांक चार, गेंदे के फूलों को पत्तियों के साथ धागे से बांधो। फूलों बहुवचन है, पत्तियों यह भी बहुवचन है, यानी इन दोनों शब्दों में हमें परिवर्तित करना है, बहुवचन को एक वचन में बदलना है। तो हमारा उत्तर किस तरह बनेगा? तो हमारा उत्तर कुछ इस प्रकार बनेगा, गेंदे के फूल को पत्तियों के साथ धागे से बांधो। क्या बनेगा बच्चों? गेंदे के फूल को पत्तियों के साथ धागे से बांधो। उसी तरह प्रश्न क्रमांक पाँच, लड़कियां पढ़ रही हैं। यहाँ पे लड़कियां क्या है बच्चों? बहुवचन। अब एक वचन में क्या लिखोगे? लड़की पढ़ रही है, इस तरह लिखोगे, लड़की पढ़ रही है। नंबर छः, भीतरी हिस्से में रंग बिरंगे पत्थर लगे हैं। रंग बिरंगे, तो ये क्या है बच्चों? बहुवचन। अब उसी तरह हमें इसका उत्तर भी तैयार करना है, बहुवचन को एक वचन में लिखना है। तो क्या होगा हमारा उत्तर? भीतरी हिस्से में रंग बिरंगे पत्थर लगे हैं, तो उत्तर हम किस तरह लिखेंगे? उसका उत्तर हम कुछ इस प्रकार लिखेंगे। भीतरी हिस्से में रंग बिरंगा, रंग बिरंगे की जगह पर रंग बिरंगा पत्थर लगा है। अब हम प्रश्न क्रमांक सात पर चलेंगे। मोटी सुई में धागा पिरो लो। मोटी सुई, और सुई क्या है? एक वचन, धागा एक वचन, पिरोलो। अब हम इसे बहुवचन बनाएंगे तो किस तरह हमारा बनेगा उत्तर, क्या बनेगा, किस तरह तैयार करेंगे हम उत्तर? इस तरह। मोटी सुइयों में, सुई की जगह सुइयों में, धागा की जगह धागे पिरो लो। प्रश्न क्रमांक आठ, एक यात्री धर्मशाला में आकर टिका था। एक यात्री यानी यात्री एक ही है। अब उसकी जगह हमने क्या लिखना है, हमें क्या उत्तर बनाना है? एक यात्री की जगह पर कई यात्री, क्या लिखेंगे बच्चों? कई यात्री धर्मशाला में आकर टिके थे। इस तरह हम उत्तर तैयार करेंगे कि कई यात्री धर्मशाला में आकर टिका की जगह पर टिके थे। समझ में आया बच्चों? ध्यान दिया ना आपने? इस तरह हमने प्रश्न क्रमांक तीन भी पूरा किया। इस तरह छात्रों, व्याकरण में हमने vachan को भी पूरा किया। अब आपको पूरा स्वाध्याय अपने व्याकरण की कॉपी में लिखना है।